अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, मुझे भी काफ़ी दिन से लोग यही बोल रहे हैं, टोरेंट का जो मुद्दा है, जो प्राइवेट कंपनी मुंब्रा शहर में लाई गई है, ऐसा लोग बोलते हैं। लेकिन मैं बता दूं, उसके ऊपर मैं जो है 2020 से फॉलो कर रहा हूँ। जिस वक्त प्राइवेट कंपनी यहाँ पे आई, उस वक्त सारे मीटर निकाले जा रहे थे और लोगों पर केसेस हो रहे थे। तो मैंने 7 फरवरी 2023 को चीफ इंजीनियर एमएससीडीसीएल को मैंने एक नोटिस दिया। नोटिस हाई कोर्ट के वकील के ज़रिए दिया और उसी टाइम पे मैंने 8 फरवरी 2013 को उप मुख्यमंत्री को दिया कि जो मुंब्रा में प्राइवेट कंपनी आई है, उस कंपनी को एमएससीडीसीएल ने झूठे एफिडेविट देकर प्राइवेट कंपनी को लाया गया। उसके लिए मैंने फॉलो किया था। ये देख सकते हैं, तेईस नौ दो हज़ार बीस को एक पत्र दिया। उसके बाद मैंने एक देने के बाद मुझे जो है चीफ इंजीनियर ने एक ये लेटर दिया कि आपने जो हमारे एमएससीडीसीएल के अधिकारी के ऊपर कार्रवाई करने की बात की है, तो हम जो है पंद्रह दिन के अंदर करेंगे। जब पंद्रह दिन के बाद उन्होंने कार्रवाई नहीं की है तो हमने काफ़ी फॉलो किए, तो फिर हमें मजबूरन जो है हमने फिर एक वकील के थ्रू उनको नोटिस दिया कि भाई ये जो एक घर, एक मकान, एक दुकान के ऊपर चार चार बार पीडी हुआ है। जैसे कि आपको बता दूं, ये एक बिल मेरे पास है, ये चालीस लाख रुपया का बिल, लेकिन जब हमारे पास वो आए तो अड़तीस हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये एक्चुअल उसका बिल था। तो इसी तरह से मुंब्रा में जो तीन सौ सत्तर करोड़ लगभग बताया जा रहा है कि ये थकबाकी करके जो है प्राइवेट कंपनी को दिया गया है। अब प्राइवेट कंपनी के जब टेंडर होता सरकार का तो काफ़ी कंपनियां रहती हैं, तो टोरेंट आई, तो उस वक्त से लोग बहुत परेशान हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपके न्यूज़ के माध्यम से बता रहा हूँ कि मुंब्रा शहर में आठ घंटा पहले लाइट रहती थी। आपको पता होगा, लारी साहब शायद रहे होंगे आप। रात को जब काम से हम लोग आते थे तो कहीं का ट्रांसफार्मर जल गया, कहीं का केबल जल गया, कहीं का लग जल गया, तो हम लोग खुद पकड़ लेके प्राइवेट आदमी से काम करके लोगों को काम करते थे, लोगों को तकलीफ से निजात होती। तो इसलिए मैं जब देखा कि ये सब चीज़ चल नहीं रही, तो मैंने जो हाई कोर्ट में नोटिस हाई कोर्ट के वकील के ज़रिए उनको सारे सबूत दस हज़ार ग्राहक का जो बनावटी बिल बनाए थे, मैंने उप मुख्यमंत्री को और चीफ इंजीनियर को दिया हूँ, क्योंकि अभी सरकार ने प्राइवेट कंपनी को लाया है, चाहे टोरेंट हो या कोई भी हो, तो उसको हटाने के लिए कोई तो सबूत चाहिए। इसलिए सारे सबूत के अंतर्गत मैंने जो है चीफ इंजीनियर को और उप मुख्यमंत्री को नोटिस दे दिया और उनसे ये मांगनी किया कि जो भी दीवा और दीवा और यहाँ के मुंब्रा कौसा के जो बिल है उसे नहीं भरना चाहिए पुराना। उसका एक लेटर मैंने ये भी दिया था सोलह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, और उनके ऊपर विजिलेंस केस नहीं होना चाहिए। जो 95 के पहले और बिल लोगों के बकाया थे तो उसके ऊपर ब्याज पे ब्याज चढ़ के काफ़ी हो गया। तो अभी कुछ दिन पहले एक नोटिस जारी हुई कि पीडी का जो भी पैसा है हंड्रेड परसेंट ब्याज माफ़ किया जा रहा है और पाँच इंस्टॉलमेंट, ये तो बहुत दिन से ऐसे चल रहा, लेकिन इसका जो है टोरेंट कंपनी को हटाने के लिए, प्राइवेट कंपनी के लिए किसने लाया, हमने सारे सबूत जो है दे दिया है कि ये सब गलत एफिडेविट दे के प्राइवेट कंपनी को यहाँ टोरेंट को लाया गया है। और इंशाअल्लाह आने वाले दिन इलेक्शन के बाद हम जो है हाई कोर्ट में पूरे सबूत के ज़रिए दाखिल करेंगे और अब इसको हाई कोर्ट ही इसको जो है रिजेक्ट कर सकती है, भगा सकती है। अगर कोई बोलता है मैं कर दूं तो आप देख सकते हैं भिवंडी में 2007 से वहाँ पे टोरेंट कंपनी आई और उस वक्त कौन मंत्री थे आपको पता होगा, अजीत दादा पवार शायद थे। तो आज उसको वहाँ से हटा नहीं सके किसी ने। तो ये जो कुछ लोग जुमलेबाजी कर रहे हैं कि टोरेंट कंपनी को हम हटा देंगे, हमें वोट दे दो, हाँ हम आमदार बन जाएंगे तो हम कर देंगे। कुछ न्यूज़ के माध्यम से कि एक बच्ची ने भी उस पर कही कि मुझे आमदार बना दो, लेकिन वो तो फॉर्म भी नहीं भरी शायद उस पार्टी से। चलो ये तो जुमला है, हर पार्टी का आदमी बोलता रहता है, उससे मैं नहीं लेना देना है। लेकिन मैं आपको न्यूज़ के माध्यम से जनता को बता दूं कि इंशाअल्लाह इसके पीछे मैंने कम से कम पाँच साल होने वाला है, मैं इसके पीछे लगा हूँ। अभी सारे सबूत मेरे पास आ चुके हैं और इंशाअल्लाह प्राइवेट कंपनी जो यहाँ पे है किस तरह से जाएगी वो सरकार को हमने लिखित में पूरा जवाब दिया है कि आपको M S C D C L झूठे एफिडेविट दे के और गलत जो है गाइडलाइंस दे के प्राइवेट कंपनी किया गया है। इंशाअल्लाह उसका फैसला कोर्ट करेगी।
जब आप कोर्ट से जो है टोरेंट।
देखिए, अगर होता तो भिवंडी भिवंडी का जो टोरेंट है, वहाँ पे कितने मसले मसाइल हुए आपको पता है, दंगा हुआ, ये हुआ, आज तक हटा नहीं है। अगर कोई दावा करता है, जो आज आमदार बनने की कोशिश कर रहे हैं, बाहर से लोग आए हैं या मुंब्रा के हैं, तो वो बेबुनियाद है। और हाँ, इसके लिए कोर्ट के ज़रिए से इसको जो है हम लोग ख़त्म करने का पूरा प्रयास करेंगे। ये सरकार को हम पूरा लड़ाई लड़ेंगे, कोर्ट के सामने जाएंगे कि शहर में जो प्राइवेटेशन किया गया है वो गलत स्टेटमेंट दिया है, बिल जो है जो बनाया गया है सब गलत है, तो हम साबित करेंगे। जब एमएससीडीसीएल गलत कर सकती है तो टोरेंट भी गलत करेगी होगी। अभी टोरेंट तो बोल रही है कि नहीं हमारा बिल जो है महावितरण के बराबर है, लेकिन हमारे पास वो सबूत आना चाहिए ना। जैसे सबूत एमएससीडीसीएल का हमने निकाल लिया है, एक एक दुकान है हमारे एरिया में, एक नहीं बहुत दुकान है, बता दूं मैं कि चार नंबर दुकान है, शॉप नंबर चार ए ए चार, एक मीटर है, उसमें बिल लाखों रुपया बाकी है। उसके बाद उसने वो एमएससीडीसीएल अधिकारी को पैसा देके दूसरा मीटर ए हटा के दूसरा मीटर लिया, फिर उसके बाद उसने तीसरा मीटर लिया। ऐसा करके बहुत बेईमानी हुई शहर के साथ में और शहर को गुमराह किया जा रहा है। और इसके लिए कानून और कायदे के अंतर्गत में जो है इंशाअल्लाह ये कंपनी को हटाएंगे और जनता इसके ऊपर थोड़ा से ध्यान दे कि कोई भी नहीं हटा सकता है, कोर्ट ही इसके ऊपर फैसला दे सकती है, क्योंकि टेंडर होता है, एग्रीमेंट होता है, अगर वो लोग हटाते हैं तो उसको नोटिस कोर्ट से जाएगी, भाई टेंडर दिया जवाब, और दसियों साल केस चलेगा। तो इसलिए अभी हमारे पास सबूत आ गए हैं, इस सबूतों के आधार में इंशाअल्लाह ये आमदार का इलेक्शन के बाद मैं खुद इसके पीछे लग के जो जनता को तकलीफ़ है, बिल ज़्यादा आ रही है, मीटर ज़बरदस्ती बदल रहे हैं, इंशाअल्लाह इसको हम लोग कोशिश करके ख़त्म करें।